अस्सलाम वालेकुम आज हम न्यू ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश की बुक क्लास सेवन की पढ़ने वाले हैं The Lumber Room chapter. तो हम, हमने पढ़ लिया था ये। तो अब हम इसकी मैं आपको Explanation अब Explanation कर देता हूँ। तो इसमें जो ये लड़का होता है, इसका नाम होता है निकोलस। निकोलस नाम होता है इसका। तो ये जो होता है, इसने एक शरारत की, इसने यहाँ पे गार्डन होता है, वो भी मैं आपको बाद में बता दूँगा। इसने ब्रेड और मिल्क में ये फ्रॉग रख दिया था और बहुत शरारती लड़का था ये। सुबह को बहुत इसने शरारत की थी, उसके बाद इसकी जो ये वाली आंटी थी, इन्होंने वो उसे बहुत डांटा था, उसे कहा था नॉन सेंस हो तुम, तुम्हें कोई शैतानी रूह आती है, ये बोलती है, ये बोलती है। तो उसके बाद उसे आ, इस इस चीज़ के लिए वो उसे सज़ा देती है कि कि मैं मैं एक लड़के इस घर में बहुत सारे लड़के होते हैं तो उसका जो बड़ा भाई उसका जो सबसे छोटा भाई होता है जैक बो, बोरो नाम है उसका। तो उसको वो कहती है मैं उसको ले जाऊंगी आज अपने ग्राउंड में। वहाँ पे एक ग्राउंड होता है उसका नाम अभी तो अभी तो यहाँ पे नहीं है मैं आपको बताऊंगा। पर जब हमने पढ़ा था तब इसमें था एक एक तो था बस। तो ग्राउंड में वो उसे ले चलती है तो वो वो जो है फिर वो फिर वो लड़का है ना उसको हर चीज़ पता होती है कि ये कहाँ चीज़ है, ये चीज़ कहाँ पड़ी है, ये चीज़ कहाँ पड़ी है। तो वो एक चाबी ढूंढ के लाता है अपने घर से ढूंढ ढूंढ के तो उसे एक चाबी मिलती है। वो फिर एक खाली कमरा होता है जिसमें बीस साल तक कोई नहीं गया। वो वाला कमरा जाके वो खोलता है और उसके अंदर उसे बहुत सारी अमेजिंग चीज़ें मिलती हैं, उस, उसकी अमेजिंग होती हैं और फिर उसे एक तस्वीर मिलती है इस तरह की वो बहुत खुश होता है बार बार उसे देखता है और उसके बाद उसके बाद वो जो उसकी आंटी की चिल्लाने की आवाज़ आती है, बट आ जाओ आ जाओ। उसकी जो आंटी है वो समझती है कि वो समझती है कि ये निकोलस दोबारा बाहर गया होगा गार्डन में। कॉस्पेरी गार्डन था शायद से, मेरे ख्याल में तो मैंने जब पढ़ा था, रुको। ढूंढ के चेक करते हैं कौन सा गार्डन था।
हाँ हाँ पता नहीं, उसको तो छोड़ते हैं हम। पर उसे उसने कहा था कि वो आंटी समझ रही थी कि वो पक्का गया होगा, पक्का गया होगा। तो गार्डन में गया होगा। तो फिर वो एक टैंकी में टैंकी में गिर जाती है तो फिर वो चिल्लाती है, निकोलस निकोलस निकोलस, कहाँ हो? इधर आओ इधर आओ। फिर निकोलस निकोलस जवाब नहीं देता। कुछ देर बाद निकोलस को आवाज़ आती है। निकोलस भाग भाग के ग्राउंड वहाँ पे जाता है तो वो अंदर ही खड़ा होता है घर में और फिर कहता है, कौन हो तुम, कौन हो? कहती है, मैं तुम्हारी आंटी हूँ, मैं तुम्हारी आंटी हूँ। कहता, नहीं नहीं, मैं ग्राउंड में नहीं आऊँगा, मुझे तो आंटी ने मना किया था, आप जानती नहीं है क्या? आप वही ताकत हो, शैतानी ताकत हो। निकोलस को पता भी था कि वो मेरी आंटी है, फिर भी वो उसे ही चिढ़ा रहा था, तेज़ हो रहा था। तो फिर थोड़ी फिर फिर ऐसे टाइम पास करता है, फिर कहती है, मैं तुम्हारी आंटी हूँ। फिर कहता है फिर आप मुझे जेम दोगे जेम दोगे? सुबह को जेम दोगे क्या ब्रेकफास्ट के टाइम? कहती हाँ दूँगी, बहुत सारे पड़े। फिर कहता, नहीं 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 मेरी आंटी ने तो मुझे कहा था कि जेम तो ख़त्म हो गई हैं तो आप कैसे दोगी? तो कहती हाँ बहुत सारे पड़े हैं, मैं दे दूँगी, मैंने छुपा के रखे थे। कहता, ठीक है, अगर आपका ये प्रॉमिस है तो मैं आपको उठा लेता हूँ। फिर ये हँसी खुशी उठा उसे निकाल देता है अपनी आंटी को। फिर सुबह को आराम से चा, आराम से चाय पीता है और आराम से जो चाय पीता है और जैम खाता है। तो ये बड़ों से बाजी जीत जाता है, ऐसे ही बड़ों से बाजी जीत जाता है। तो मैंने इसकी पूरी Explanation कर दी है, बाकी तो आप बाकी सारा काम कर दीजिएगा, वो तो मेरा मसला नहीं है। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।